Alright, what's going on my lovely and dear people out there? Welcome to Padhle Tenthies। और आज इस वीडियो के अंदर हम फटाफट जो बहुत ही छोटू सा बहुत ही क्यूट सा चैप्टर है हमारी Economics का, money and credit, पैसे की बात जहां हम करने वाले हैं, वहां पर हमारा दिमाग बहुत तेज चलता है, तो ये चैप्टर हम बहुत ही फटाफट बहुत ही तेजी से कंप्लीट कर लेंगे वन शॉट के अंदर, जिसमें तुमको पूरा चैप्टर बता दूंगा और लास्ट में हम कुछ PYQs भी कर लेंगे, ठीक है। बट लेक्चर स्टार्ट करने से अगर तुम लोग चैनल को SUBSCRIBE नहीं तो मेक श्योर तुम चैनल को SUBSCRIBE कर लो। तीन लाख सब्सक्राइबर्स का हमारा टारगेट है before our board exams end, तो मेक श्योर कि तीन लाख सब्सक्राइबर्स हम हिट कर दे। अब तुम इस वीडियो को अपने स्कूल ग्रुप्स में शेयर करो, तुमको जिसको शेयर करना उसको, तुम नाइन्थ क्लास के बच्चे SUBSCRIBE कराओ, तुम फिफ्थ क्लास के बच्चे SUBSCRIBE कराओ, किससे भी कराना कराओ, तुम बस तीन लाख सब्सक्राइबर्स का टारगेट तुम्हारे पास है, उसको हमको अचीव करना है। और साथ में अगर तुम लोगों ने कॉन्कर बैच में एनरोल नहीं किया तो टोटली फ्री है, मतलब एब्सोल्युटली फ्री। ये जो बैच है ये जाएगी कि डाउटनट की ऐप के ऊपर। अब इस बैच के अंदर क्या होगा, जो तुमको लेक्चर यहां पर देखने को मिल रहा है ना, ये सारे जो भी यूट्यूब पर भी आ रहे हैं तुम्हारी लास्ट मिनट प्रिपरेशन के लिए, वो सारे के सारे कॉन्कर बैच के अंदर भी आएंगे। पर हम उस बैच में एनरोल क्यों करें, उसका रीजन है कि वहां पर तुमको कुछ एक्स्ट्रा एडेड फीचर्स देखने को मिलते हैं जस्ट फॉर फ्री, मतलब तुमको कोई एक्स्ट्रा पे नहीं करना है, तुमको इस यूट्यूब की बजाय उसको ऐप पे देखना है। तो तुमको सबसे पहली चीज तो लेक्चर की स्लाइड्स मिलेंगी, जो तुम ये लेक्चर देख रहे हो उसकी स्लाइड्स मिलेंगी। दूसरा, हर चैप्टर की तुम्हारी टेस्ट होगी वहां पे, ठीक है, तो जो भी चैप्टर तुम पढ़ रहे हो उसकी टेस्ट मिलेगी। प्रैक्टिस क्वेश्चन होमवर्क तुमको सारे मिलेंगे, मतलब जो भी बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे होमवर्क के तौर पर। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट है कि एक एड फ्री एक्सपीरियंस मिलेगा और पढ़ाई का माहौल मिलेगा, क्योंकि वहां पर जो भी बच्चे होंगे सिर्फ पढ़ने वाले ही आएंगे और वो पूरी ऐप भी सिर्फ पढ़ाई की है। यूट्यूब पे क्या होता है कि सौ अलग अलग चीज मिल जाता है और इधर उधर ज्ञान मिल जाता है, पता चला कि हम टेंथ पास करना है और कोई बंदा हमको बता रहा है कि भाई बिलियनर कैसे बनना है पांच मिनट के अंदर। तो तुम अब ये सोचोगे कि यार चलो एक काम करते पढ़ाई लिखाई छोड़ के पहले बिलियनर बन जाते हैं फिर उसके बाद हम पढ़ लेंगे, तो वैसा होता नहीं वैसे प्रैक्टिकल लाइफ में। तो इसीलिए डिस्ट्रैक्शन अवॉइड होगा तुम्हारा और वहां पर बहुत ज्यादा अमेजिंग फीचर्स मिलेंगे और ये सब कुछ फ्री में है, तो दिक्कत क्या है, मतलब कुछ करना कुछ नहीं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करो और बस एनरोल कर लो, बहुत सिंपल है। जो डिटेल्स मांग रहा है डाल दो और वहां पर ये लेक्चर्स देख लो, तुमको एड फ्री भी एक्सपीरियंस मिलेगा, तुमको सब कुछ फ्री मिल रहा है, तो दिक्कत क्या है, करो ना उसको, ठीक है। चलो अब आते हैं भैया money and credit के ऊपर। तो मनी क्या है, पैसा क्या है, पैसा है मीडियम ऑफ एक्सचेंज, ठीक है। मीडियम मतलब किसी भी चीज का एक्सचेंज, मान लो मुझे कुछ भी चीज चाहिए तो I can use money as that medium of exchange. Medium मतलब कि इसके थ्रू हम कोई भी एक्सचेंज प्रोसेस कर सकते हैं। जैसे मान लो तुम मुझे वॉलेट, मतलब मान लो कि मुझे तुमसे वॉलेट चाहिए, तो मैं इसके बदले में तुम्हें कुछ पैसे दे दूंगा, तो तुम मुझे वॉलेट दे दोगे। तो मैंने अपनी तरफ से क्या दिया, पैसा, तो तुमने पैसे के बदले इस वॉलेट को एक्सचेंज कर लिया, तो पैसे के माध्यम से, यानी कि as money we use we use money as a medium of exchange, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। Money as a medium of exchange stores different values. Different values मतलब कि जैसे कि हमारे वॉलेट के अंदर एक ही नोट बचा हुआ है मात्र, I am broke, सिर्फ एक नोट बचा है। तो जैसे अब ये नोट है तो ये नोट वैल्यू कैरी करता है पांच सौ रुपए की, ठीक है। तो अलग अलग नोट अलग अलग वैल्यू कैरी करते हैं, तो इस नोट की प्राइस पांच सौ रुपए नहीं, मतलब ये बनने में बहुत ही कम पैसे लगे होंगे, पर चूंकि यहां पर फाइव हंड्रेड लिखा हुआ है तो this stores a value of five hundred rupees, ठीक है। तो ये नोट क्या है, ये पांच सौ रुपए नहीं है, this is a note of five hundred rupees. तो basically this is a piece of paper which stores value of worth five hundred rupees, ठीक है। जैसे कूपन होता है ना, उस कूपन के ऊपर लिखा रहता है कि सौ रुपए तुमको डिस्काउंट मिलेगा, तो उस कूपन की वर्थ हो गई सौ रुपए। वैसे ही इस पीस ऑफ नोट की जो वैल्यू होगी वो होगी पांच सौ रुपए, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। Generally these are seen as paper money and coin. तो कॉइन भी होता है हमारे पास में, हम कॉइन देख लेते हैं कि हमारे पास में कॉइन है। यस, हमारे पास में कॉइन है, हमारे पास में पांच रुपए का सिक्का भी है, ठीक है। तो हमारे पास में टोटल पांच सौ पांच रुपए मेरी नेटवर्थ, बहुत बढ़िया। तो मनी ऐसे मीडियम ऑफ एक्सचेंज, तो हम देखते हैं मनी को हम कैसे मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह यूज करते हैं। तो एक बार के लिए मान लो कि मनी है ही नहीं, मान लो पैसे जैसी कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती दुनिया में, कुछ ऐसा है ही नहीं जिसको मैं एक्सचेंज करके कुछ ले पाऊं। तो उस केस में क्या होगा, मान लो देखो बेसिकली अगर तुमको मुझसे पढ़ना है तो सबसे बेसिक फंडा ये है कि जब मैं लास्ट में One-Shot में पढ़ाता हूं तो तुमको स्लाइड्स पॉज करके खुद रीड करनी, क्योंकि मैं स्लाइड की एक एक लाइन पढ़ाने में टाइम नहीं निकालता, मैं तुमको ऐसे जनरली ओवरव्यू देता हूँ, थोड़ी कहानी बताऊँ ताकि तुम्हारे दिल में आ जाए सारी बात, और फिर तुमको हर स्लाइड चेंज करने से पहले मेक श्योर कि तुम वीडियो पॉज करो और स्लाइड रीड कर लो। मुश्किल से तुम्हारे दस से बारह सेकंड लगेंगे पर स्लाइड, मुश्किल से दस से बारह सेकंड पर। इससे तुम्हारी प्रिपरेशन तीन से चार गुना यहीं कहीं हो जाएगी, क्योंकि जो मैं तुमको बातें बता रहा हूं, जो तुम्हारे दिल को समझ आ रही है, वो तुम्हारे दिमाग को भी समझ आने लग जाएगी और याद रहने लग जाएगी। चलो बहुत बढ़िया। मान लो पैसे ऐसी चीज कोई है नहीं दुनिया के अंदर, तो उस केस में अगर मान लो कि मुझे गेहूं खरीदना है, मैं मान लो जूते बनाता हूं, I am a shoe manufacturer, और मुझे गेहूं खरीदना है, गेहूं भाई ऑब्वियसली बात है रोटी रोटी खाने के लिए गेहूं खरीदना पड़ेगा, तो उसके लिए मुझे गेहूं बेचने वाला ऐसा बंदा चाहिए होगा जिसको जूते ही चाहिए, ठीक है। मतलब तुम समझ रहे हो, मान लो गेहूं बेचने वाले दस लोग हैं मार्केट में, पर उनमें से क्या चांसेस है कि उन दस में से किसी एक को जूते की जरूरत है, अगर उनके सबके पास में जूते तो फिर मैं क्या करूंगा, तो ये समस्या आ जाएगी। मतलब ये तो इत्तेफाक की बात हो गई, ये तो कोइंसिडेंस की बात हो गई कि भैया तुम्हारे पास भी उसी चीज की जरूरत है जो चीज मुझे देनी है, और तुम्हारे पास वही चीज देने को है जो मैं लेना चाहता हूं, तो ये तो बहुत ही पेचीदा काम हो गया, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं double coincidence of wants. Double of wants, wants मतलब चाहत, ठीक है, इच्छा कि मैं क्या चाह रहा हूं, कोइंसिडेंस मतलब इत्तेफाक, डबल मतलब डबल, डबल मतलब समझ में आता है, ठीक है, टू वे, ठीक है। तो मुझे और तुमको सेम चीज चाहने की, सेम चीज की इच्छा हो, मतलब मैं जो देना चाह रहा हूं वो तुम लेना चाह रहे हो, और जो तुम जो देना चाह रहे हो मैं लेना चाह रहा हूं। अगर ऐसा सिस्टम बैठता है तभी जाके वो डील हो पाएगी, अदरवाइज डील नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो मैं तो बेचारा गेहूं खा, खा ही नहीं पाऊंगा कभी, मतलब मैं पहले तो निकलूं जूता लेके कि किसको जूता खाना है, ठीक है, उसके बदले मुझे गेहूं दो, तो ये तो भाई अलग ही बात हो जाएगी, ठीक है। तो इसको इस इस सिस्टम को बोलते हैं बार्टर सिस्टम। तुमने सुना होगा बार्टर सिस्टम मतलब कि एक हाथ से दे एक हाथ से ले, मतलब यहां पर पैसे की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर हम कोई चीज तुम दो और दूसरी चीज तुम उसके बदले ले लो, ठीक है। In which goods और services are exchange directly without a common unit. तो बीच में कोई भी कॉमन यूनिट नहीं है, पैसा एक कॉमन यूनिट है जो कि सब जगह यूज होता है, पर अगर पैसा नहीं होता तो उस केस में को, कोई कॉमन यूनिट नहीं होती। मान लो कि मैं पौधा बेच रहा हूं और मान लो कि मेरे पास में पौधा और मुझे चाहिए वॉलेट, तो मैं क्या करूंगा कि ऐसे वॉलेट वाले के पास जाऊंगा जिसको इस पौधे की जरूरत है। तो मान लो मुझे मिल गया कि हाँ भाई ये गट्टू भैया बेच रहे हैं, तो मैं इसको दूंगा ये पौधा और इसके बदले ले लूंगा ये वॉलेट, ठीक है। तो this is called barter system है, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। तो फिर पैसे में ट्रांजैक्शन क्यों बनने लगे जब ये काम चल रहा था, तो फिर ऐसा क्यों किया भाई? तुम समझ ही गए क्यों किया भाई, दिमाग खराब नहीं हो जाएगा ऐसा करते करते कि मैं पहले तो ढूंढने बैठूं कि किसको क्या चाहिए उस हिसाब से मैं बेचूं, मतलब मैं खाना पीना छोड़ के पहले तो जूता लेके घूमूं कि किसको जूता खाना तुम सब में से, तो ये तो अजीब सी बात हो जाएगी। तो money works as an intermediate, intermediate मतलब कि मनी वो बीच में एक्सचेंज का काम करता है, हमारा आसान कर देता है, ठीक है। It is a medium of exchange for goods and services. Goods, goods मतलब कि कोई चीज या फिर एज वेल एज सर्विसेज, जैसे कि तुम्हारे स्कूल में कोई टीचर है तो वो एक्चुअली कोई गुड्स नहीं दे रहे हैं, मतलब वो कुछ सामान नहीं दे रहे हैं स्कूल को, वो सर्विस दे रहे हैं स्कूल को, ठीक है। तो उनको सर्विस के बदले पैसे मिलते हैं, ठीक है। सिमिलरली मान लो कि अगर मैं एक शू मैन्युफैक्चरर हूं तो मैं एक्चुअली गुड्स दे रहा हूं, तो गुड्स क्या होता है, जो चीजें होती है एक्चुअली, जो फिजिकल प्रोडक्ट्स होते हैं वो, और सर्विसेज ऐसी चीजें होंगी जो कि काम आसान करने के लिए हो जाती है, या फिर चीजों को चीजें बेचने की छोड़ के सब कुछ, वो सब सर्विसेज हो गई। जैसे मान लो मैं फोन बेच रहा हूं तो मैं गुड्स दे रहा हूं, या मान लो कि मेरे फोन रिपेयरिंग की दुकान है, मैं कुछ बेच नहीं रहा हूं तो मेरी सर्विसिंग की दुकान होगी, तो मैं सर्विस दे रहा हूं, ठीक है। तो गुड्स एंड सर्विसेज ही होती है। तो वी मतलब it is used as a medium of exchange, ठीक है। पहले पहले के जमाने में बहुत पहले क्या होता था कि भैया ग्रेन्स, कैटल्स, इन सबको यूज करना, भेड़ बकरियों को एक्सचेंज करते थे और उसके बदले लेते थे ग्रेन्स या फिर अनाज एक्सचेंज करते थे। मिडिवल पीरियड जो बीच का थोड़ा सा समय था उसमें मेटेलिक कॉइन्स आने लग गए, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, इन सबके, ठीक है। जब राजा महाराजा का राज था तो उन्होंने गोल्ड सिल्वर अपने अपने नाम के कॉइन्स बना दिए। और मॉडर्न पीरियड में हमारे पास पेपर मनी है, कॉइन्स है, ठीक है। अब हम मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ मनी देखते हैं। तो सबसे पहला है करेंसी। करेंसी मतलब हमारे पास में पेपर नोट हो गए और कॉइन्स हो गए। भाई ये चीजें मैं फटाफट बता रहा हूँ जिसमें तुम्हारा दिमाग नहीं लगना चाहिए, बिल्कुल एक रिविजन चीज है, तुमको फटाफट एक वन शॉट में समझ आना चाहिए कि भैया लास्ट के अगर तुम आधे घंटे भी इस लेक्चर को देख रहे हो, तुम्हारा आधा घंटे बाद पेपर है तो भी तुमको समझ आना चाहिए, और इतनी स्पीड से और इतने अच्छे से हमको करना है, ठीक है। तो फॉर्म्स ऑफ मनी ऑब्वियसली बात है कि करेंसी हो गई, क्योंकि डिपॉजिट या चेक, डिपॉजिट या चेक मतलब जो कि एक्चुअली हम पैसे ऐसे इधर उधर नहीं कर सकते पर हम बैंक में डिपॉजिट कर सकते हैं। तो इसका क्या माध्यम हो गया बैंक्स। और करेंसी के क्या क्या माध्यम हो गए, मेनली पेपर नोट और कॉइन, पेपर नोट और कॉइन, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। Why money is accepted as a medium of exchange. तो भाई पैसे के अंदर इस नोट में ऐसा क्या है जो इसको सब मान्य कर लेंगे? भाई इस नोट की ऐसी क्या खासियत है? तो इस नोट में और मान लो कि कोई रैंडम पीस ऑफ पेपर है, इस पेपर में क्या डिफरेंस है? क्यों इस पेपर के बदले मैं पांच सौ रुपए के केक नहीं खरीद सकता और इस पेपर के बदले खरीद सकता हूं? है तो दोनों पेपर ही। ऐसा इसीलिए है क्योंकि it is authorised by the by the government of country, मतलब कि इसके ऊपर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के आ, मतलब जो गवर्नर है उनकी सिग्नेचर्स है और उन्होंने ऐसा बोल रखा है कि मैं धारक को पांच सौ रुपए अदा करने का वचन देता हूं। मतलब कि इस नोट का जो धारक यानी कि बेयरर है, मतलब जिसने इस नोट को पकड़ रखा है, मैंने अभी इस नोट को पकड़ रखा है तो मैं इस नोट का धारक हूं। तो गवर्नर ऑफ इंडिया ने मुझे अपनी साइन के साथ यह लिखित में दिया है कि अगर तेरे पास ये नोट है तो तू पांच सौ रुपए का मालिक है, ठीक है। तो आई आ, मतलब basically I promise I promise to pay the bearer the sum of five hundred rupees with the signature of the governor of RBI, ठीक है। तो ये आरबीआई क्या करते हैं, गवर्नमेंट की मतलब जो सरकार है हमारी उसके बिहाफ पे करेंसी इशू करता है, ठीक है। तो आरबीआई is the unit जो कि इस चीज को मॉनिटर कर रहा होता है, ठीक है। मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ मनी देख लेते हैं। तो चेक हो गया, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड हो गया, मतलब अपार्ट फ्रॉम करेंसी ये सब चीजें, चेक हो गया तो चेक साइन करके देते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड हो गया, ठीक है। अब ऐसे मैं दिखा तो सकता नहीं हूं पर हाँ ये देख सकते हो तुम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड इस टाइप का कुछ दिखता है, ठीक है। इसमें तुम मेरा नाम देख सकते हो, नीचे लिखा है मेरा नाम pranay chouhan, हाँ। और ऐसे पता चला तुम नंबर लेके पता चला पूरे पता नहीं कहाँ का ट्रांजैक्शन जा रहा है, मेरे पास ओटीपी आ रहा है इधर उधर से। तो ये क्रेडिट डेबिट कार्ड है। अब इस क्रेडिट और डेबिट कार्ड, इस कार्ड के थ्रू भी मैं पेमेंट कर सकता हूं इजीली, ठीक है। मतलब इस कार्ड के थ्रू भी मैं चीजें खरीद सकता हूं because it is a modern form of money, ठीक है।
तो अब देखो, अब बैंक के ऊपर आता है, तो बैंक, बैंक का क्या लॉजिक है बेसिकली, तो बैंक, हम बैंक में पैसा जमा कर सकते हैं, पहली बात उससे सिक्योरिटी रहती है, ठीक है। और दूसरी बात है कि हमको बैंक उसके बदले इंटरेस्ट देता है। इंटरेस्ट मतलब कि मैंने अगर बैंक में अगर एक लाख रुपए जमा किए तो बैंक टू बैंक डिपेंड करता है। मान लो कोई बैंक चार परसेंट इंटरेस्ट दे रहा है सेविंग्स अकाउंट में, तो मुझे चार परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, मतलब मुझे एक साल में उस एक लाख के ऊपर चार हजार रुपए बैंक देगा एज इंटरेस्ट कि तुमने हमारे पास में पैसे जमा रखे तो हम तुमको उसका कुछ कुछ इंटरेस्ट दे रहे हैं। पर वो इंटरेस्ट क्यों दे रहा है वो मैं तुमको समझाता हूँ आगे चल के, ठीक है। और हम पैसे विड्रॉ भी कर सकते हैं, जब इच्छा, मान लो कि हमारे घर में शादी आ गई तो हम गया एटीएम, एटीएम से निकाले पैसे और हमारा काम हो गया, ठीक है। अब एक डिमांड डिपॉजिट चीज है। डिमांड डिपॉजिट मेनली देखो, डिमांड बहुत सारे वैसे करेंसी के फॉर्म बहुत सारे RTGS, NEFT, demand draft, IMPS, बहुत कुछ होता है। पर एक डिमांड डिपॉजिट बताऊं तुमको तो जैसे मान लो मुझे फीस जमा करनी है, अब मुझे दस लाख रुपए जमा करने हैं कहीं पे, तो दस लाख रुपए कैश लेने के बजाय मैं एक डिमांड डिपॉजिट लेता हूं जिसके ऊपर लिखा रहता है कि Uh, it is an essential feature of economy, demand deposit is accepted widely as a means of payment along currency. मतलब कि वो एक्चुअल मुझे नोट लेके नहीं जाना है, बट हाँ मैं वो डिमांड डिपॉजिट लेके जा सकता हूँ कि मैंने अपनी डिमांड पे इस पर्टिकुलर uh, आदमी को या इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को इतने पैसे डिपॉजिट करने का बोला है, ये मेरी डिमांड पे हो रहा है। तो जब उसकी इच्छा होगी वो उसको लगा देगा वहां पे और उसको उसके बदले पैसे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक चीज है। अब देखते हैं, आहा लाइट चलेगी पर कोई बात नहीं, हम चलते रहेंगे। चेक पेपर इंस्ट्रक्टिंग, अब चेक में चेक क्या चीज है, देखो चेक बेसिकली होता है, चेक के ऊपर मैं नाम लिखता हूं, तो बेसिकली चेक एक ऐसी चीज है जहां पर मैं बैंक को इंस्ट्रक्ट कर रहा हूं। जैसे मान लो मैंने गट्टू के नाम पे चेक फाड़ा, ठीक है, paying Gattu sum of rupees five hundred, तो इसका मतलब है कि मैं बैंक को इंस्ट्रक्ट कर रहा हूं कि मेरे बिहाफ पे गट्टू के गट्टू को पांच सौ रुपए दे दो, ठीक है। तो paper instructing bank to pay a specific amount to the person's account to the person in whose the name the cheque has been issued, ठीक है। तो जिसके नाम में चेक इशू है उसको पैसे मिल जाएंगे, ठीक है। अब बैंक्स काम कैसे करती है भाई, बैंक कैसे पैसा कमा रही है, मतलब हम बैंक के पास पैसा रख रहे हैं और उल्टा बैंक हमको इंटरेस्ट दे रही है, तो बैंक प्रॉफिट कैसे कमा रही है? तो बेसिकली बैंक क्या करता है कि जो भी हमारा डिपॉजिट, जो भी हम डिपॉजिट करते हैं बैंक के अंदर, वो उसका बहुत कम अमाउंट रखता है कैश के अंदर और बाकी सब वो लोन दे देता है। तो मान लो आज बैंक में, किसी बैंक में मैंने एक लाख रुपए जमा किए, ठीक है, मान लो एक लाख रुपए जमा किए, अब उस एक लाख रुपए के बदले बैंक ने मुझे प्रॉमिस किया, बैंक ने मुझे प्रॉमिस किया कि वो मुझे चार परसेंट इंटरेस्ट देगा, मतलब कि साल का चार हजार रुपये मुझे देगा, ठीक है। पर अब बैंक क्या करेगा, जो एक लाख रुपए मैंने बैंक में रखे तो वो बैंक अपने घर में नहीं रखेगा चलो पड़े रहने दो एक लाख रुपए, वो उसको आगे किसी को लोन दे देगा, ठीक है। तो अब एक जब भी बैंक किसी को लोन देता है तो ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करता है। तो जब बैंक एक लाख रुपए का लोन देगा तो वो किसी से मान लो आठ परसेंट चार्ज कर रहा है, तो बैंक ने कितने पैसे कमा लिया साल में, आठ हजार रुपए। और मुझे बैंक, बैंक मुझे कितने पैसे देगा मेरे इंटरेस्ट के बदले, चार हजार रुपए। तो जो बचा चार हजार है ये बैंक का प्रॉफिट हो गया ना। आ रही बात समझ में? ठीक है, चलो मैं इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके बताता हूं। मान लो कि मैंने एक लाख रुपए डिपॉजिट किए बैंक के अंदर, तो इसका मतलब एक साल बाद बैंक मुझे कितने रुपए देगा इसके बदले, चार हजार रुपए, है ना, चार परसेंट इंटरेस्ट पे, ठीक है। अब मान लो बैंक किसी को लोन दे रहा है, लेट्स अब दस परसेंट इंटरेस्ट पे लोन दे रहा है, दस परसेंट इंटरेस्ट पे, तो बैंक उससे कितने पैसे चार्ज कर रहा है, मतलब एक लाख तो आएंगे आएंगे बैंक के पास में, पर इस एक लाख के बदले दस परसेंट का इंटरेस्ट, मतलब दस परसेंट उसको ऊपर से मिल रहा है, तो मतलब बैंक दस हजार रुपए इससे एक्स्ट्रा ले रहा है, और बैंक मुझे कितने दे रहा है साल भर के बाद, चार हजार रुपए। तो जो बचा छह हजार रुपए बैंक ने पैसे कमा लिया ना, ये तो बैंक का प्रॉफिट हो गया। तो बैंक ऐसे ही काम करता है, ठीक है। अब भैया अब आता है, अब लोन की बात चल रही है तो हम पूरी लोन की बात करते हैं, ठीक है। तो क्रेडिट, क्रेडिट को हम लोन भी बोलते हैं। जैसे क्रेडिट कार्ड होता है तो क्रेडिट कार्ड बेसिकली एक लोन होता है, मतलब बैंक ने मुझे लिमिट दे दी कि भैया एक लाख रुपए की तुम्हारी लिमिट है, तुम इस लिमिट में जितना स्पेंड करना उतना स्पेंड कर लो। तो एक तरीके से लोन हो गया, मतलब क्रेडिट कार्ड क्या होता है, it is a loan only, ठीक है। तो एक लाख रुपए का लोन है मेरे पास, अब मैं उसको यूज करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, नहीं करना चाहूँ तो नहीं करूँ, ठीक है। It is agreement in which the lender, lender यानी कि जो लेंड करने वाला है, मतलब देने वाला जो है वो बोरोअर को, यानी कि जो लेने वाला है उसको मनी सप्लाई करता है, ठीक है, गुड्स और services return for this promise of future, ठीक है। तो it is the agreement in which the lender supplies borrower with money, goods और services in return for the promise of future payments. मतलब कि आज की डेट में मैं तुमको लोन दे दूंगा, पैसे दे दूंगा, कुछ भी दे दूंगा, और उसके बदले मैं बोलूंगा कि तुम फ्यूचर में उसको रीपे कर सकते हो। आज तुम्हारे पास पैसे नहीं है, कोई बात नहीं, पर तुम बाद में मुझे रीपे कर सकते हो, ठीक है। अब इसके दो होते हैं साइड्स, पॉजिटिव साइड और नेगेटिव साइड। अब देखो लोन लेते हैं ना तो बहुत सारे एडवांटेजेस भी होते हैं, डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। तो एक स्टोरी है जो तुम रीड कर सकते हो, मैं तुमको इसका साथ बता देता हूँ। तो बेसिकली पॉजिटिव, एक तरीके से पॉजिटिव अप्रोच कैसे हो सकती है लोन की, जैसे कि मान लो कि मेरे पास में दस हजार जूते बनाने का ऑर्डर आया है ना, अब मेरे पास में इतने पैसे नहीं कि मैं दस हजार जूते बना पाऊं, मैं अकेला तो बना नहीं सकता, तो मुझे उसके लिए किसी को हायर करना पड़ेगा, मुझे कुछ मशीन खरीदनी पड़ेगी। अब मेरे पास में ऑर्डर है दस हजार जूतों का, पर मेरे पास में रिसोर्सेज नहीं कि मैं वो चीज कहां से लाऊं, क्योंकि जब तक मैं दस हजार जूते दूंगा नहीं पार्टी को तब तक मुझे पैसे नहीं देंगे। तो मुझे दस हजार जूते तो बनाने हैं, तो मैं क्या करूंगा इस केस में, मैं लोन ले लूंगा किसी से, मान लो बैंक से लोन लिया, किसी रिश्तेदार से लोन ले लिया। अब उसने मुझे मान लो एक लाख रुपए दे दिया, अब उस एक लाख रुपए से मैंने वो दस हजार जूते बना लिए, अब दस हजार जूते मैंने बेच दिया आगे, तो मुझे वहां से जो पैसा मिलना था प्रॉफिट मिल गया, और मैंने जो एक लाख रुपए से लिए थे मैंने इसको मैंने इसको भी दे दिए, तो इसका भी काम हो गया, इसको भी थोड़े बहुत इंटरेस्ट पे पैसे मिल गए, मेरा ऑर्डर भी सक्सेसफुल हो गया, तो मैंने प्रॉफिट भी कमा लिया, और जिसको ऑर्डर देना था उसको टाइम पे उसको ऑर्डर मिल गया। तो ये हो गई पॉजिटिव रिपोर्ट, जहां पर लोन लेने से सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा है। तो ऐसा होता है पॉजिटिव सिनेरियो। अब नेगेटिव सिनेरियो क्या है, मान लो कि स्वप्ना नाम की एक औरत है जिसने लोन लिया बैंक से या कहीं से भी, मान लो बैंक से नहीं किसी जमींदार से लोन लिया। अब लाइट चली गई तो एसी बंद होगा तो गर्मी तो लगनी, पर कोई बात नहीं, हम नहीं रुकेंगे, ठीक है। अब उसने लोन ले लिया, अब हुआ क्या कि लोन लेके उसने सोचा कि अपनी जब उसकी जब फसल हो गई तो उसको बेचेगी तो उसको पैसे मिल जाएंगे, पर हुआ कुछ ऐसा कि उसकी फसल हो गई फेल, यानी कि क्रॉप फेलियर हो गया, मान लो बारिश नहीं आई या सूखा पड़ गया, जो भी हुआ उसके कारण। तो अब उसने जो लोन दे रखा था उसको वो तो रीपे करना ही है, पर अब यहां पर वो अपनी फसल भी नहीं बेच सकते, उसका फसल है ही नहीं कुछ बेचने के लिए, तो उसके पास में कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। अब उसको लोन तो देना ही है, तो ऐसे केस में वो क्या करेगी, जमींदार उसके ऊपर जब प्रेशर डालेगा कि मेरा लोन दे, मेरा पैसा वापस कर, तो वो किसी और से लोन लेके इसको लोन अपना चुका देगी, ठीक है। तो ये जमींदार गया कि चलो ठीक है तो मेरा लोन चुका दे, पर उसने जिससे अब लोन लिया उसको उसका भी लोन रीपे करना पड़ेगा, तो अब किसी और से लोन लेके, इसका मतलब वो क्या करेगी ऑल इन ऑल कि वो एक दूसरे का किसी का लोन लेके किसी को पे करेगी, किसी का लोन लेके किसी को पे करेगी, और इसको हम बोलते हैं डेट ट्रैप। ये डेब्ट नहीं है, डेट है, डेट, ठीक है, इसको हम डीईटी, बी साइलेंट है, debt trap. Debt debt trap क्या होता है, ट्रैप मतलब होता है जाल, तो डेट ट्रैप एक ऐसा जाल होता है जिसमें लोग जीवन भर लग जाते हैं पर वो कभी बाहर नहीं निकल पाते। तो ये बहुत ही गंदी प्रैक्टिस है कि हम एक लोन को चुकाने के लिए दूसरा लोन ले रहे हैं, ठीक है। It is a situation where a borrower is led to a cycle of reborrowing, मतलब उसको बार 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 पैसे लेने ही पड़ते हैं। इसके लिए क्या होता है, वो इन डेट रह जाता है ऑल their life, पूरी जिंदगी उसको यही खेल खेलना पड़ता है कि किसी का लोन लेके किसी से लोन लेके किसी और को चुकाओ, किसी से लोन लेके किसी और को चुकाओ, ठीक है।
अब आते हैं टर्म्स ऑफ क्रेडिट पे कि भैया जो जब हम क्रेडिट जब हम लोन लेते हैं तो क्या क्या टर्म्स होते हैं, मतलब क्या क्या चीजों के बेसिस पे हमको लोन मिलता है। तो पहली चीज हमको ध्यान रखनी होती है कि इंटरेस्ट रेट क्या है उस लोन का। मान लो कुछ बैंक हो सकता है कम में दे रहा, सात आठ परसेंट में दे रहा हो, कोई बैंक हो सकता है कि दस ग्यारह परसेंट चार्ज कर रहा हो, ठीक है। तो मतलब जहां मुझे एक लाख रुपए का लोन लेना है तो पहले मुझे आठ परसेंट के हिसाब से सिर्फ आठ हजार रुपये इंटरेस्ट देना पड़ता, तो हो सकता है कोई बैंक ऐसा हो जो कि दस परसेंट चार्ज कर रहा हो तो मुझे दस हजार रुपये देने पड़ेंगे उसको, ठीक है। तो वो चीज हो सकती है। दूसरा होता है कोलेटरल, वो बताता हूँ क्या होता है। तीसरा डॉक्यूमेंटेशन, मतलब पेपर वर्क की भाई सब साइन वाइन होती है, ऐसा थोड़ी कि तुमको लोन दे दे कि पैसे ले और ऐश कर, ऑब्वियसली बात है पेपर पे साइन होगी, सब कुछ सिग्नेचर होगा ताकि लीगल रहे वो। और ये मोड ऑफ रीपेमेंट, मैं पैसा वापस कैसे करूंगा। तो सबसे पहली चीज होती है collateral. Collateral is a security. Security मतलब कि भाई मैं किस बेसिस पे लोन ले रहा हूं, ठीक है। मतलब मान लो कि बेसिकली कोलेटरल एक ऐसी चीज होती है कि ऐसा एसेट होता है जो कि मान लो मुझे तुमसे लोन लेना है, मान लो मैं तुम्हारे पास आया लोन लेने के लिए, अब तुम बोलोगे कि भाई कुछ सिक्योरिटी दे दे, मान लो कि मैं लोन ले प्रीपे नहीं कर पाया तो तुम अपना पैसा कैसे वसूल करोगे। तो उस केस में तुमको एज सिक्योरिटी कुछ कुछ दिखा दूंगा, मान लो कि मेरा कोई घर होगा, कोई गाड़ी होगी, ठीक है, या कोई जमीन होगी, तो मैं जमीन को एज कोलेटरल रख दूंगा तुम्हारे पास में, ठीक है, कि भाई ये जमीन रख ले, मान ले कि मैं नहीं चुका पाया तो, तो ये जमीन रख लेना मेरी। पर आ, लाइट आ गई, देखो जमीन की बात हुई तो लाइट आ गई, लाइट भी समझती है सारी चीजें, ठीक है। तो तो ये एक तरीके से the lender can use as a guarantee. तो अगर मैं फेल, अगर मैं रीपे नहीं, नहीं कर पाता हूं तो मैं उस प्लॉट को बेच के अपना पैसा वसूल कर लूंगा, बेसिकली कंसेप्ट ये होता है, ठीक है। आप देखते हैं इंटरेस्ट रेट। तो फॉर्मल सेक्टर, जो फॉर्मल सेक्टर मतलब जो कि गवर्नमेंट के कंट्रोल में आता है, जैसे कि बैंक्स हो गए, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो गई, ये सब हो गया, तो they demand very less rate of interest, ठीक है। और इनफॉर्मल सेक्टर जो होता है, इनफॉर्मल सेक्टर मतलब कि हमारे जो जमींदार हो गए, जो लोकल लोग हो गए, जो रिश्तेदार वगैरह हो गए, जिनका कोई गवर्नमेंट से कोई ताल्लुक नहीं हो, बस उनके पास पैसा है तो वो ऐसे ही दे देते किसी को भी, या कोई बड़े लोग हो गए, जब मतलब किसी गांव में होता है ना कि कोई जमींदार है बहुत बड़ा जो सबको लोन दे देता है, तो उस टाइप के लोग हो गए, तो वो लोग ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, ठीक है। तो फॉर्मल सेक्टर आठ से बारह परसेंट रेट चार्ज करता है, डिपेंडिंग ऑन कि तुम किस टाइप का लोन ले रहे हो। जैसे अभी मैंने जब रिसेंटली कार ली तो मैंने कार लोन लिया, ठीक है, तुम लोगों ने देखा होगा Instagram के ऊपर, ठीक है। तो कार लोन जब मैंने लिया तो मुझे बैंक ने कुछ नौ परसेंट चार्ज किया। अब कोई और लेता तो हो सकता है उसको कम चार्ज करता है, उससे ज्यादा चार्ज करता है, तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, ठीक है। चलो अब देखते हुए डॉक्यूमेंटेशन। डॉक्यूमेंटेशन क्या है? डॉक्यूमेंटेशन मतलब कि डॉक्यूमेंट्स है हमारे पास में, सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, जैसे कि एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड कि भाई मेरे पास में सैलरी आती है कि नहीं आती है, ठीक है। तो मेरी सैलरी, मेरी बैंक स्टेटमेंट कि भाई मेरे पास सच्ची में पैसा आता है कि नहीं आता है, वरना पता चला कि मैं ऐसे रैंडमली कुछ पैसा वैसा है नहीं मेरे पास और मैं एक करोड़ का लोन लेके बैठ जाऊँ, तो ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है। It also includes collateral papers, तो कोलेटरल पेपर भी इसमें इंक्लूड होता है। जैसे कि मान लो कि मैं एक करोड़ का लोन लेने जा रहा हूँ, तो पहले तो देखेगा कि मैं एक करोड़ के लायक हूं कि नहीं, पता चला कि कोई भी ऐरा गैरा नत्थू ऐरा निकल गया और एक लाख का लोन लेने के लिए, तो एक करोड़ का लोन लेने के लिए तो उसको थोड़ी देंगे, ठीक है। तो वो देखेंगे कि मैं क्या मैं रीपे कर भी सकता हूँ इसको, क्या मेरी इतनी सैलरी है, पता चला मैं महीने का पांच हजार रुपये कमाता हूँ और एक करोड़ का लोन लेके बैठा हूँ, तो मुझे तो पूरी जिंदगी दो तीन जिंदगियां लग जाएगी एक करोड़ लोन चुकाने के लिए। पर वहीं पर अगर मैं तीन चार लाख रुपए कमाता हूँ महीने का और एक करोड़ का लोन लेता हूँ, तो उसको पता है कि भैया ईजिली रीपे कर सकता है, ठीक है। तो वैसे केस में ये चीज होती है। It also includes collateral papers, identity proof and some other details, ये सारी चीजें होती है। अब मोड ऑफ रीपेमेंट, तो mode of repayment at the time of agreement decide होता है। जब हम ये लोन ले रहे होते हैं तब हम डिसाइड करते हैं कि भाई तुमको पैसे हम कैश में दें, ट्रांसफर करें, चेक में दें, कैसे दें, तो वो मोड ऑफ रीपेमेंट हो गया, ठीक है।
अब आते हैं भैया लोन फ्रॉम कोऑपरेटिव्स। तो कोऑपरेटिव क्या है? तो basically cooperative society small scale organisation है जो कि लोग खुद बनाते हैं, ठीक है। एक तो बैंक्स हो गया, पर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी जो कि कुछ लोगों का ग्रुप मिलकर इसको बनाते हैं, कुछ जो अमीर होते हैं जिनके इसमें थोड़े वेल टू do होते हैं वो मिलकर बना लेते हैं। अब ये सारे कोऑपरेटिव ग्रुप के लोग क्या करते हैं, अपने जितने भी पैसे होते हैं सब एक पूल में डाल देते हैं और जिसको भी जरूरत होती है उसको उस पूल में से पैसा दे देते हैं। मतलब मान लो कि एक एक लाख रुपए डालने वाले मेरे पास में दस लोग हो गए, तो टोटल मेरे पूल में दस लाख रुपए इकट्ठा हो गए। अब किसी को मान लो रैंडमली किसी को तीन लाख के लोन की जरूरत पड़ती है, तो मेरे पास तो सिर्फ एक लाख ही थे, पर मैं उस पूल के थ्रू उसको लोन दे सकता हूं तीन लाख का, ठीक है। तो मान लो मैंने तीन लाख का उसको लोन दे दिया, अब फिर उसने जो भी इंटरेस्ट इंटरेस्ट दिया मुझे वो सब दिया, तो इवेंचुअली हमारे पूल में पैसा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो ये एक ऐसी चीज होती है। कोऑपरेटिव मतलब समझ रहे हो कि कोऑपरेट करके बनता है। कोऑपरेटिव जो है वो लोन बैंक से भी लोन ले सकता है, तो कोऑपरेटिव को बैंक इजीली लोन दे देता है क्योंकि वहां पर बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं बजाय कि एक इंडिविजुअल, ठीक है। अलग अलग टाइप के कोऑपरेटिव होते हैं, जैसे Krishna cooperative, weavers cooperative, industrial workers cooperative. तो ये बेसिकली कोऑपरेटिव क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ पीपल आता है जो कि सेम टाइप का काम करते हैं। जैसे किसी इंडस्ट्री के अंदर कुछ जो काम करने वाले लोग हैं उन्होंने अपना ग्रुप बना लिया तो वो एक कोऑपरेटिव हो गया, तो उन्होंने दस दस बीस बीस रुपये डाल के कोऑपरेटिव बना लिया और जिसको भी लोन की जरूरत पड़ी उसको उसी कोऑपरेटिव में से, उसी पूल में से दे दिया। मान हो सकता है कि वो उसी टीम का हिस्सा हो पर फिर भी उसको पैसों की जरूरत पड़ रही है तो उसको दे देता है, तो ईजिली वहां से लोन एक्सेस हो जाता है, ठीक है। तो ये formal versus informal sector of credit के बीच में है, ठीक है। तो ये बैंक कोऑपरेटिव आता है, इसके अंदर कोऑपरेटिव भी फॉर्मल सेक्टर में आता है, ठीक है। तो वो ऐसा नहीं कि मन से किसी को भी दे दिया। इनफॉर्मल हो गए, मनी लेंडर हो गए, ट्रेडर्स, एम्प्लॉयज, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, ये सब इनफॉर्मल में आ गए, ठीक है, जो कि फॉर्मल नहीं है, जो कि गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं है। अब तुम्हें डिफरेंसेस देख सकते हो, बहुत सिंपल है, ठीक है। आ, इनके लिए भाई बेसिकली फॉर्मल सेक्टर की फॉर्मल सेक्टर की एक दिक्कत ये है कि उसके लिए प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत पड़ती है। इनफॉर्मल में ना लोग डॉक्यूमेंटेशन नहीं ऐसी मतलब ट्रस्ट के बेसिस पर दे देते कि हाँ तेरे को बचपन से आता हूँ तो ये ले पैसे। बैंक ऐसा नहीं करता कि तेरे को बचपन से आता हूँ तो पैसे ले ले, ठीक है। इसके अलावा प्रॉफिट के अलावा इनको सोशल वेलफेयर भी करना होता है, पर ये जो इनफॉर्मल होता है इनको सिर्फ प्रॉफिट चाहिए होता है, ठीक है। इसके लिए टर्म्स ऑफ क्रेडिट जो होते हैं वो रीजनेबल होते हैं, और यहाँ पर टर्म्स ऑफ क्रेडिट बहुत ज्यादा उल्टे सीधे हो सकते हैं कि भाई तुझे इतना इतना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इतना इतना ही करना पड़ेगा, अगर नहीं दिया तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, मारा पीटी कर लूंगा, वो होता ही है, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसको सुपरवाइज करता है और इसको कोई भी सुपरवाइज नहीं करता है, ठीक है। पर गरीब लोग आज भी इनफॉर्मल सोर्स पे डिपेंडेंट है। क्यों? क्योंकि बैंक बहुत ही कम है रूरल एरियाज में, गांव वाले इलाके में बैंक की इतनी तादाद है नहीं। दूसरा कि प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन और कोलेटरल नहीं होता, मतलब बैंक तो गारंटी मांगेगी ना, बैंक को कोलेटरल लगता है कि तुम्हारी कुछ जमीन जायदाद दो, अब उसके पास जमीन है ही नहीं बेचारे के पास, या डॉक्यूमेंटेशन दो। अब बहुत सारे गांव के लोग ऐसे जिनके पास आधार कार्ड तक नहीं है, उनको अपना नाम अपनी बर्थ डेट तक नहीं पता है, तो बैंक ऐसे में लोन दे नहीं सकते। तो ऐसे केस में क्या होता है कि मनी लेंडर से इजीली लोन ले लेते हैं। अब मनी लेंडर से जब लोन लेता है तो फिर वो उसी साइकिल में घूमता रह जाता है, ठीक है। अब इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए एक S H G self help group बनाने लग गए लोग। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है, ये जो कुछ this is a group of small poor, मतलब this is a small group of poor people, ठीक है। कोऑपरेटिव थोड़े अच्छे जो थोड़े रिच होते हैं या फिर तो जो जो थोड़ा खुद वेल टू do होते हैं वो बनाते हैं, पर सेल्फ हेल्प ग्रुप ऐसा होता है जो कि पुअर लोग बनाते हैं, जनरली विमेन इसमें पार्ट रहती है। तो ये अपनी थोड़ी थोड़ी सेविंग जो है वहां पर पुल इन करती है, ठीक है। इसमें पंद्रह से बीस लोग होते हैं और थोड़ा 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 पैसा सब मिलाते हैं, जो कि और बेसिकली ऐसे लोग हैं जो कि तुम देखते हो ना कि यार शाम को आंटीज मिल रही होती है हमारे यहाँ पर जनरली, ठीक है, हमारी सोसाइटी के अंदर। तो वैसे ही जो रूरल एरियाज होते हैं वहां पर जो भी वुमेन होती है, जो लोग होते हैं, वो जब रेगुलरली मिलते रहते हैं तो वो लोग मिलकर अपना एक ग्रुप बना लेते हैं पंद्रह बीस लोगों का, जिसको सेल्फ हेल्प ग्रुप बोलता है, ठीक है।
अब इसके एडवांटेजेस क्या हैं? इसके एडवांटेजेस ये हैं कि भाई बोरोवर्स जो होते हैं, जो भी लोन लेने वाला होता है, तो वो बजाय किसी मनी लेंडर के थ्रू ले जो कि बहुत पावरफुल है, वो एक ऐसे सेल्फ हेल्प ग्रुप से ले सकता है जो उसको काफ़ी ईजीली टर्म्स पे ले सकता है। मतलब उसको ज़्यादा ऐसा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, उसको ज़्यादा ऐसा नहीं होगा कि यार खौफ बना रहेगा कि अगर रीपे नहीं कर पाया तो क्या होगा क्या नहीं होगा। तो थोड़ा एक भले ही है ये इतना इतना फॉर्मल भी नहीं जितना बैंक्स हैं, पर फिर भी कंपेरेटिवली एक सेफर ऑप्शन है as compare to money lenders, ठीक है। लो people can get time loans for variety of purposes at reasonable rates, तो इनका इंटरेस्ट भी रीजनेबल होता है, ठीक है। SHGs are the building blocks of organisation of the rural people, ठीक है। तो uh, मतलब एसएचजीज बहुत इंपॉर्टेंट है। इनकी रेगुलर मीटिंग, तो बेसिकली क्या होता है एसएचजी के जो जो भी लोग होते हैं इनकी रेगुलर मीटिंग होती है, रोज मिलता है। तो जब हम मिलते हैं तो सिर्फ इस पैसे की बात के अलावा भी बहुत सारी चीजें डिस्कस करते होंगे, जैसे social issues, health, nutrition, domestic violence. तो एक तरीके से ये सब लोग मिलके कुछ ना कुछ डिस्कशन करते हैं, तो इनका नॉलेज भी बढ़ता है, तो ये अवेयर भी होता है। तो इसलिए सेल्फ हेल्प ग्रुप ओवरऑल बहुत नेसेसरी और बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छी चीज है। It helps women to become financial independent. तो इससे क्या होता है कि विमेन अपनी छोटी छोटी सेविंग्स वहां पर लगा देती हैं, तो वो फाइनेंशियल एक तरीके से इंडिपेंडेंट हो गया। अगर उनको जरूरत भी पड़ती है किसी चीज के लिए तो वो वहीं से एसएचजी से ही लोन लेके अपना काम कर सकती हैं, ठीक है। और दोनों एसएचजीज और कोऑपरेटिव जो है basically they can get loan for from bank, मतलब उनको अगर ज्यादा पैसे की जरूरत हो तो बैंक से ले सकते हैं। पर इन दोनों के बीच में डिफरेंस ये है कि SHGs are generally of poor people जो कि रूरल एरिया में मिलता है, और कोऑपरेटिव सोसाइटीज अर्बन एरिया में मिलते हैं, मतलब बड़ी अच्छी सिटीज में, नॉर्मल अर्बन सिटीज में मिलती है, जहां पर लेट्स से कि वर्कर्स, इंडस्ट्रियल कोऑपरेटिव ऐसे लोग मिलकर ग्रुप बनाता है, ठीक है। तो एसएचजी बहुत रूरल एरिया में हो गया जहां पर गरीब लोग मिलकर अपना एक ग्रुप बनाते हैं, जनरली विमेन। और कोऑपरेटिव क्या हो गया, कोऑपरेटिव is a थोड़ा बेटर वर्जन है इसका, जहां पर अर्बन एरियाज में लोग uh, इस टाइप का ग्रुप बनाते हैं। अब फटाफट कुछ PYQs कर लेते हैं चार पांच। अगर तुमको ज्यादा PYQs करने हैं तो मेक श्योर कि तुम डिस्क्रिप्शन में जाओ, padhle के नोट्स डाउनलोड कर लो, तुमको padhle की वेबसाइट के ऊपर सारे नोट्स देखने को मिल जाएंगे। Money and credit के जब तुम नोट्स डाउनलोड करोगे वहां पर तो तुम्हारे पास क्या होगा कि तुम्हें इसके PYQs मिलेंगे। यहाँ पर तो मैंने सिर्फ चार पांच ही लिए हैं, वहां पर तुमको पंद्रह से बीस आराम से PYQs देखने को मिल जाएगा। इनफैक्ट हर चैप्टर के देखने को मिलेंगे। तो मेक श्योर कि तुम padhle के नोट्स यूज करो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक जाके देख लो, या फिर तुम मोबाइल ऐप से भी यूज कर सकते हो। Give one example each of modern currency and older currency. तो modern currency is plastic currency हो गया, प्लास्टिक मनी, प्लास्टिक मनी मतलब डेबिट कार्ड, ये सब प्लास्टिक के होते हैं तो प्लास्टिक मनी बोलते हैं उनको, ठीक है। ओल्डर करेंसी में ब्रोंज कॉइन्स हो गए, ठीक है। ओल्डर करेंसी में क्या हो गया हमारे पास में, ब्रोंज कॉइन्स हो गए, ये which was used earlier in items, ठीक है। How is the maximum retail price printed on packets beneficial for you? तो ये जो एमआरपी होती है भाई, इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है? तो एमआरपी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बेसिकली एमआरपी का मतलब होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, मतलब कि इससे ज्यादा प्राइस पे हम रिटेल नहीं कर सकते। तो कोई प्रोडक्ट एमआरपी किसी प्रोडक्ट के ऊपर लिखी हो बीस रुपए, तो मैं एज अ कंज्यूमर समझ जाता हूँ कि भाई इसकी वैल्यू बीस रुपए, तो कोई भी दुकानदार मुझे बेवकूफ नहीं बना सकता इसको तीस रुपए में बेच के। मैं बोल दूंगा देखिए यहाँ पे तो बीस रुपए लिखा हुआ है, ठीक है। पर अगर तुम इसे रियलिटी में देखो तो कई बार जो दुकानदार है वो इससे प्राइस थोड़ी बढ़ा देता है। जैसे कि कोल्ड ड्रिंक हो गई तो दस रुपए की कोल्ड ड्रिंक होती है उसको बारह तेरह रुपए में बेचते, बोलते दो तीन रुपए ठंडा करने का चार्ज है। हालांकि वो चार्ज नहीं ले सकते वो एमआरपी से। तुम इस बात समझ लो, एमआरपी से एक रुपया ज़्यादा भी तुमको देने की जरूरत नहीं है लीगली, पर हम कई बार दे देते हैं, ठीक है। पर तुमको अगर बताऊं तो एमआरपी से ऊपर कोई तुमसे पैसा चार्ज नहीं कर सकता। अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर प्राइस पचास रुपए लिखी हुई है तो वो पचास रुपए का ही है। तुम चाहो तो कंज्यूमर कोर्ट जा सकते हो उसके लिए, पर इतनी इतना दिमाग हम लगाते नहीं, इसलिए हम एक दो रुपए ज्यादा ऊपर दे देते हैं। बट ये रूल है कि तुम एमआरपी से ज्यादा पैसे देने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है, भले कोई कितना भी मांगे, ठीक है।
ओके ठीक है, चलो। Describe the bad effects of informal sources of credit. तो uh, इनका कोई वो नहीं है सबॉर्डिनेट, मतलब एक सबॉर्डिनेट नहीं है, किसी को भी आंसरेबल नहीं है, किसी के लिए भी रिस्पॉन्सिबल नहीं है, जैसे आरबीआई वगैरह, तो इसमें कहीं इनका कोई कनेक्शन नहीं है। दूसरा, इसका कोई फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट जो है वो प्रेजेंट नहीं होता, तो मतलब it is absent, तो वो कभी भी इंटरेस्ट रेट बढ़ा सकते हैं, कभी भी कम कर सकते हैं, तो भाई एक्सप्लोइटेशन के चांसेस ज़्यादा है, मतलब लोग पागल हो सकते हैं इस चक्कर में तो, ठीक है। अनफेयर मीन्स, तो इसमें अनफेयर मीन्स बहुत यूज होते हैं पैसा वसूल करने के लिए, मतलब कई बार लोग मारते भी हैं एक दूसरे को, तुमने देखा होगा कि पैसा वसूला नहीं तो तुमको मारपीट पड़ती है, ठीक है। हायर बैंक मारना नहीं आता तुमको, ठीक है, पर ये लोग ऐसा कर सकते हैं। Higher interest rates with no official records often often lead to debt traps, ठीक है, इसमें इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है और कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड भी नहीं है कि कहीं लिखा हुआ रिकॉर्ड के पैसे दिए कि नहीं दिए, तो वो कुछ भी कर सकता है फिर मनी लेंडर, वो उतना पावरफुल होता है, ठीक है। Explain in three loan activities of banks in India. तो bank provide loan for various activities, ठीक है, सिंपल सी बात है। Banks intermediate between those who have surplus funds and those who are in need of fund. मतलब अगर मेरे पास सरप्लस फंड है तो मैं बैंक में पैसा जमा कर सकता हूँ, और जिसको पैसे की जरूरत है तो वो बैंक से ले सकता हूँ, तो बैंक एक बीच का इंटरमीडिएट की तरह काम करता है, ठीक है। Banks offer very less interest on deposits than what the demand on loans. तो बेसिकली लोन पे वो आठ नौ परसेंट चार्ज करेंगे, पर अगर मैं डिपॉजिट कर रहा हूँ, एफडी भी कर रहा हूँ, तो मुझे चार पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं देंगे, तो वो जो बचा हुआ तीन चार परसेंट है ना, जो वो किसी और से चार्ज कर रहे हैं, वही उनका प्रॉफिट होता है, ठीक है। Which government body supervises the functioning of formal sources, explain explain its functioning. तो आरबीआई है, ठीक है, तो आरबीआई के कुछ कुछ यहाँ पर चार पांच वो दे रखे हैं, तो ये भी तुम रीड कर सकते हो पॉज करके। तो that being said, I hope you guys enjoyed this lecture. Make sure कि तुम तीन लाख सब्सक्राइबर्स फटाफट हिट कर दो, और कॉन्कर बैच में अगर अभी तक एनरोल नहीं किया तो कर लो एनरोल इसके अंदर भी, और नोट्स डेफिनेटली डाउनलोड कर लेना। तो that being said, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।